Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा hair mask जिससे आपको फर्स्ट एप्लीकेशन में ही बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके बालों की भी कंडीशन मेरे बालों की तरह हो गई है, बिल्कुल डल हो गए हैं, फ्रीजी हो गए हैं, साथ में बिल्कुल शाइनिंग नहीं है, तो ये जो hair mask मैं आपको बताऊंगी ये बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि जब मैंने इसे यूज़ किया तो आप ये देख सकते हैं मेरे बालों में कितनी शाइनिंग आ गई है। बाल इतने सॉफ्ट और स्मूथ हो गए जैसे कोई हेयर स्पा करवाया हो। इस मास्क को आपने कैसे यूज़ करना है, कब यूज़ करना है, कितने दिनों के बाद यूज़ करना है, ये सब मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। पर आपने क्या करना है, पूरी वीडियो को ध्यान से देखना है और एंड तक देखना है ताकि आपको हर बात का पता हो, जिससे आपको एक अच्छा सा रिजल्ट मिल सके। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिनके बालों की कंडीशन काफ़ी ख़राब हो चुकी है वो दो स्टेप फॉलो करें, अदरवाइज़ वो सिर्फ दूसरा स्टेप फॉलो कर सकते हैं। तो चलते हैं पहले स्टेप की ओर। सबसे पहले आपने अपने बालों को डिटेंगल्ड करना है, अच्छे से सुलझा लेना है। पहले स्टेप में आपने गुनगुना पानी लेना है, उसमें अपने टॉवल को डिप कर देना है और फिर अच्छे से निचोड़ के इससे आपने अपने बालों को कवर कर लेना है। ध्यान रहे कि इसके लिए आपने ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है, क्योंकि गर्म पानी से बालों को नुकसान भी हो सकता है, और इसके साथ आपने ज़्यादा ठंडा पानी भी नहीं लेना है, क्योंकि ये हमारे लिए कोई फ़ायदा नहीं करेगा। तो अब इसे अच्छे से निचोड़ लेंगे और फिर हमने अपने पूरे बालों को इससे रैप कर लेना है। जब पूरे बालों को अच्छे से आप रैप कर लें तो इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। फिर आपने दोबारा इस टॉवल को पानी में डिप करना है, फिर से बालों को रैप करना है और फिर वैसे ही पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। दो से तीन बार आपने इस स्टेप को फॉलो करना है। स्टीम देने से बालों के क्यूटिकल्स ओपन हो जाते हैं, जिससे हम जो भी अप्लाई करते हैं बालों में उसका बहुत अच्छा असर होता है। मतलब यह है कि जो हमारा hair mask है वो बालों में बहुत अच्छा वर्क करेगा। तो चलते हैं अब दूसरे स्टेप की ओर। अब हम अपने बालों में सेक्शन बाय सेक्शन इस hair mask को अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। तो अब मैं आपको बता दूं कि ये जो hair mask है आपने कब लगाना है और कितने दिनों के बाद लगाना है। तो अगर आप दोनों स्टेप फॉलो कर रहे हैं तो आपको कम से कम पौना घंटा चाहिए। पंद्रह मिनट आपने स्टीम को देने हैं और आधा घंटा आपने hair mask को देना है। अगर आपके बाल ज़्यादा ख़राब कंडीशन में हैं तो आपको दोनों स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे, अदरवाइज़ आप अकेला hair mask भी लगा सकते हैं। जिस दिन आपने अपने बालों को वॉश करना है ना, उससे आपने आधा घंटा पहले इस hair mask को अप्लाई कर लेना है और फिर आधे घंटे के बाद आपने शैम्पू वॉश कर लेना है। कोई कंडीशनर लगाने की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसे आपने कितने दिनों के बाद लगाना है, इसे आपने हफ्ते में एक बार या दो बार, जितनी बार भी आपका मन करे इसे लगा सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इससे आपके बाल सॉफ्ट silky smooth बने रहेंगे, इसलिए आपने इसे हफ्ते में एक बार तो ज़रूर अप्लाई करना है। इसे लगाने के बाद एक बन बना लेना है और फिर उसके बाद शावर कैप लगाना है। शावर कैप लगाने के बाद आपने आधा घंटा इसे लगाए रखना है और फिर आधे घंटे के बाद शैम्पू वॉश कर लेना है। जो लोग जॉब करते हैं, जिनके पास टाइम बहुत कम होता है, उनके लिए ये बहुत ईजी और इफेक्टिव रेमेडी है, इसे ज़रूर ट्राई करना। ये बनाना बहुत ईजी है। चलो मैं जल्दी से बताती हूँ आपको कैसे बनाना है।
इसके लिए आपने फ्रेश दही लेनी है। दही खट्टी ना हो, ध्यान रहे। मैं यहाँ अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग दही ले रही हूँ, आप इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। गर्मियों में यूज़ करने के लिए ये बहुत अच्छा Hair mask है, इसका रिजल्ट भी आपको फर्स्ट एप्लीकेशन में ही मिल जाएगा। लेकिन जो लोग अपने बालों में केमिकल प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं उन्हें शायद इसका फर्स्ट एप्लीकेशन में रिजल्ट अच्छा ना भी मिले, पर मैं ये श्योरली कह सकती हूँ कि जैसे जैसे वो इसे यूज़ करेंगे उन्हें भी दो से तीन बार में इसका अच्छा रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। दही हमारे बालों में एक कंडीशनर की तरह काम करती है, ये हमारे बालों को सॉफ्ट और silky smooth बना देती है। और साथ में एक बात और बता दूं कि जो स्टीम वाला स्टेप है ना, वो हम हर बार फॉलो नहीं करेंगे। जैसे आपने एक बार स्टीम दी है तो आपने नेक्स्ट टाइम स्टीम नहीं देनी है। स्टीम हमने 15 से 20 दिनों के बाद देनी है, हर बार देने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़्यादा स्टीम देने से भी बालों को नुकसान हो सकता है। अब इसमें एक चम्मच हमने कोकोनट ऑयल डालना है। अब इन दोनों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये Hair mask जितना इजी है बनाना उतना ये इफ़ेक्टिव भी है, क्योंकि इस Hair mask को बनाने में हमने कोई तामझाम नहीं किया है, सिर्फ हमने दही ली है और उसमें हमने अपना नारियल तेल डाल दिया है। अब ये नहीं है कि ये छोटी सी रेमेडी है तो इसका असर ही नहीं होगा, ये जितनी छोटी रेमेडी है इसका असर उतना ही अच्छा होने वाला है। आप ट्राई करके देखना और फिर कमेंट सेक्शन में मुझे आकर बताना कि आपको इसका कैसा रिजल्ट मिला। अब ये हमारा टाइम सेविंग और इफ़ेक्टिव Hair mask रेडी हो चुका है। इसे हमने अपने बालों में अप्लाई कर लेना है और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने शैम्पू वॉश किए हुए बालों में ही इस Hair mask को लगाना है। आपने शैम्पू वॉश करने से पहले इस Hair mask को लगाना है, क्योंकि ये प्री कंडीशनर का काम करेगा। इसके फर्स्ट एप्लीकेशन में मुझे तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है, तो मैं चाहती हूँ कि आपको भी इतना ही अच्छा रिजल्ट मिले। जल्दी से इस रेमेडी को ट्राई करें और मेरे साथ इसका रिजल्ट शेयर करें। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.